नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में नियुक्ति नियमावली की अड़चनें जल्द होगी दूर, सीएम हेमंत। झारखंड के सीएम hemant soren ने नियुक्ति नियमावली में आ रही अड़चनें जल्द से जल्द दूर करने का निर्देश विभागीय अधिकारियों को दिया है ताकि राज्य सरकार नियुक्ति प्रक्रिया की ओर बढ़ सके। इसके अलावा झारखंड स्थापना दिवस के दूसरे दिन 16 नवंबर से विभाग को ग्राम पंचायत स्तर पर शिविर का आयोजन करने को कहा है। बुधवार को श्री सोरेन झारखंड स्थापना दिवस समारोह की तैयारियों की समीक्षा कर रहे थे। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि झारखंड स्थापना दिवस समारोह अपने आप में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। उससे भी महत्वपूर्ण है राज्यवासियों को विभिन्न योजनाओं से लाभान्वित करना। इसको पूरा करने के लिए राज्य सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की योजना बनाई थी, लेकिन संक्रमण की वजह से यह संभव नहीं हो सका। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण काल से हम धीरे धीरे बाहर आ रहे हैं, अब हम सामान्य जीवन की ओर बढ़ रहे हैं। मौसम विभाग के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार अगले सप्ताह तक राज्य में मौसम मुख्य रूप से शुष्क बना रहेगा। लगभग सभी जिलों में लोगों को हल्की ठंड का सामना करना पड़ेगा। इसके साथ ही दिवाली के बाद ठंड के बढ़ने की पूरी संभावना है। इसी बीच राज्य में पिछले कुछ दिनों से बारिश नहीं होने के बाद भी मानसून के लौटने के बाद की स्थिति बेहतर है। कृषि मौसम विभाग के द्वारा जारी रिपोर्ट में बताया गया है कि किसान साफ मौसम का फायदा उठाते हुए खेतों में पके फसल की कटनी का काम पूरा कर लेना चाहिए। जैक बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। जैक बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2022 की परीक्षा दो चरणों में होगी। प्रथम चरण की परीक्षा दिसंबर और दूसरे चरण की परीक्षा मार्च अप्रैल में ली जाएगी। इसके लिए जैक ने परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि भी घोषित कर दी है। ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म जमा लिया जाएगा। परीक्षार्थी बिना विलंब शुल्क के साथ 27 अक्टूबर से 13 नवंबर तक व विलंब शुल्क के साथ 14 से 18 नवंबर तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकेंगे। साथ ही साथ इसका शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस बार दो टर्मिनल परीक्षा आयोजित की जाएगी। झारखंड दूसरे डोज के मामले में पिछड़ा। कोरोना टीकाकरण अभियान में झारखंड की स्थिति खराब है। सेकेंड डोज मामले में देश के राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में झारखंड और उत्तर प्रदेश सबसे नीचे है। बता दें बिहार इन दोनों राज्यों से एक पायदान ऊपर है। वहीं सिंगल डोज में भी झारखंड की स्थिति खराब है। सिंगल डोज में लक्षद्वीप सहित सात राज्यों ने लगभग पूरी आबादी को टीका लगाने में सफलता हासिल की है। इसकी तुलना में अन्य राज्य पिछड़ गए हैं। राज्य सरकार द्वारा तैयार आंकड़ों में इस बात का उल्लेख है।
दिसंबर तक राज्य में होगी बड़े पैमाने पर नियुक्ति, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दिसंबर तक बड़ी संख्या में नियुक्ति करने की घोषणा की है। साहिबगंज में मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि इस वर्ष को नियुक्ति वर्ष बनाने के लिए संकल्पित हैं। अब तक कोरोना काल के पीरियड से ही लोगों को नियुक्ति दी है। बड़ी नियुक्तियों में पहले किसी ने यहां के लोगों को लेकर चिंता नहीं की, नतीजतन बाहरी को नौकरी मिलती रही। पिछली सरकार ने पाँच साल बिता दिया, लेकिन जेपीएससी कंडक्ट नहीं करा पाई। हम लोगों में छठी जेपीएससी कंडक्ट कराया और देश में रिकॉर्ड चार लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन भरा और परीक्षा दी। अभी नियुक्ति नियमावली के लिए कैबिनेट बैठक की जाएगी। इसे लेकर पदाधिकारियों को इकतीस अक्टूबर तक रिपोर्ट जमा करने का निर्देश दिया है। वहीं दिसंबर तक बड़ी संख्या में नियुक्ति होगी। सिमडेगा में नौकरी के लिए विशेष भर्ती कैंप। सिमडेगा जिला प्रशासन के सहयोग से security skills council of India व security and intelligence services India limited द्वारा सिमडेगा जिले में विशेष भर्ती कैंप लगाया जा रहा है। सभी चयनित उम्मीदवारों को सेंट्रल ट्रेनिंग एकेडमी गढ़वा में एक माह का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा, जिसमें पीटी, ड्रिल, ड्रिल थ्योरी, औद्योगिक सुरक्षा, वीआईपी सुरक्षा, प्राथमिक उपचार, fire fighting, computer, bank security, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की सुरक्षा, सरकारी कार्यालयों की सुरक्षा इत्यादि का प्रशिक्षण प्रदान करके security and intelligence service India limited में बाईस सौ कार्यस्थलों पर नौकरी उपलब्ध कराई जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नागा बाबा खटाल वेजिटेबल मार्केट का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को नागा बाबा खटाल वेजिटेबल मार्केट एवं हरमू स्थित पटेल पार्क का उद्घाटन किया। इस वेजिटेबल मार्केट में 250 से अधिक सब्जी विक्रेताओं को जगह मिलेगी। इनमें एक सौ इक्यानवे प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया है। उद्घाटन के मौके पर मेयर आशा लकड़ा, सांसद संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह के अलावा डिप्टी मेयर और पार्षद गण उपस्थित थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को राजधानी की जनता को सौगात सौंपी। रजरप्पा मंदिर में काली पूजा को ले तैयारी शुरू। कार्तिक अमावस्या की काली रात तंत्र मंत्र की सिद्धि और साधना के लिए अहम मानी जाती है। बता दें, इस साल चार नवंबर को काली पूजा मनाई जाएगी। सिद्धपीठ रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर में तैयारी शुरू हो गई है। इसके लिए कोलकाता से आए दर्जनों कारीगर मंदिर के रंग रोगन कार्य में जोर शोर से जुटे हुए हैं। कोलकाता से आए कारीगरों की टीम रजरप्पा मंदिर प्रक्षेत्र की साफ सफाई कर रंगाई पुताई के कार्य में लग चुके हैं। पुजारी गुड्डू पंडा ने बताया कि प्रत्येक वर्ष दीपावली को लेकर रजरप्पा मंदिर में रंग रोगन का कार्य किया जाता है।
छठ महापर्व से पहले हजारीबाग झील की सफाई में जुटे सीआरपीएफ जवान। महापर्व छठ के पहले एक बार फिर सीआरपीएफ के जवानों ने झील की सफाई का बीड़ा उठाया है। बता दें, बुधवार की सुबह से ही 22 बटालियन के 50 से अधिक जवान घाटों की सफाई में जुट गए हैं। वहीं झील की सीढ़ियों पर जमा किए गए जलकुंभी को सबसे पहले हटाया जा रहा। इन जलकुंभी को भी जवानों ने करीब पंद्रह दिन पहले हटाया था, लेकिन इसके बावजूद नगर निगम ने इसे सीढ़ियों से नहीं हटाया। अब जवानों की मदद से झील घाटों की सफाई का कार्य पाँच से सात दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 190 है। भारत में 16,315 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख चौवन हज़ार आठ सौ अट्ठासी है। शर्त के अनुसार जाति प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने पर आरक्षण का लाभ नहीं। Jharkhand High court ने वर्ष 2016 में डेंटिस्ट की नियुक्ति में विज्ञापन के अनुरूप जाति प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने पर जेपीएससी के आवेदन खारिज किए जाने को सही बताते हुए प्रार्थी की अपील याचिका खारिज कर दी है। बता दें, डॉक्टर श्वेता कुमारी ने याचिका दायर कर कहा था कि डेंटिस्ट की नियुक्ति में आरक्षण का लाभ लेने के लिए उन्होंने जाति प्रमाण पत्र संलग्न किया था, लेकिन आयोग ने यह कहते हुए आवेदन खारिज कर दिया कि उनका जाति प्रमाण पत्र वैध नहीं है। रांची के गली मोहल्लों में नहीं बिकेंगे पटाखे। दिवाली और छठ पर इस बार भी गली मोहल्लों में पटाखे की बिक्री नहीं होगी। पटाखों की बिक्री के लिए क्लस्टर बनाए जाएंगे। अलग अलग मोहल्लों में क्लस्टर बनेंगे ताकि खुदरा विक्रेता उन्हीं क्लस्टरों में दुकान लगा सके। फिलहाल मोराबादी मैदान को क्लस्टर बनाया गया है। शहर में अन्य स्थानों पर भी क्लस्टर बनाया जा सकता है। आवेदनों की संख्या के बाद अन्य क्लस्टर बनाए जाएंगे। इस संबंध में उपायुक्त छवि रंजन ने आदेश जारी कर दिया है। बता दें, पटाखा बिक्री के लिए प्रशासन ने कुछ शर्त भी निर्धारित की है। सभी विक्रेता को इसका पालन करना होगा। छात्रवृत्ति के लिए आवेदन 20 नवंबर तक। कल्याण विभाग ने ई कल्याण पोर्टल से स्कॉलरशिप के लिए एक बार फिर आवेदन की तिथि बढ़ाई है। विभाग की ओर से इसकी सूचना दे दी गई है। जारी सूचना में कहा गया है कि झारखंड राज्य एवं राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बीएड कॉलेजों में एडमिशन ईयर 2020-22 के लिए साल 2021 में एडमिशन लेने वाले और 2021-22 सत्र में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट स्कॉलरशिप के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। झारखंड में कार्यरत पारा शिक्षक हटाए जाएंगे, मंत्री जगरनाथ महतो। झारखंड में कार्यरत पारा शिक्षकों पर एक परीक्षा की तलवार लटक गई है। यह है आकलन परीक्षा। अगर तीन आकलन परीक्षाओं में पास नहीं करते हैं तो उन्हें सेवा से हटाया जा सकता है। यह संकेत राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने दिए। उन्होंने कहा कि बिहार में यही नियमावली लागू है जिस पर राज्य सरकार काम कर रही है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि बिहार में शिक्षकों को आकलन परीक्षा में पास होने के लिए तीन मौके दिए गए थे। जो इस परीक्षा में पास नहीं हुए उन्हें सेवा से हटा दिया गया। पारा शिक्षकों की कमेटी ने भी ऐसी नियमावली पर सहमति दी थी।
बता दें, पारा शिक्षकों के स्थायीकरण, वेतनमान और नियमावली को लेकर 8 नवंबर को बैठक होगी। बैठक में विकास आयुक्त, वित्त सचिव, शिक्षा सचिव भी शामिल रहेंगे। रांची में बनेंगे टर्मिनल। पहाड़ी राज्यों और आदिवासी बहुल क्षेत्रों के किसानों के हित में केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने कृषि उड़ान 2.0 स्कीम की शुरुआत की है। सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बुधवार को इस योजना की शुरुआत की। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की सरकार का लक्ष्य किसानों की आय को दोगुना करना है। किसान की आय दोगुना करने का यह मतलब नहीं है कि बाजार में उत्पाद की कीमतें बढ़ जाए। श्री सिंधिया ने कहा कि किसानों के उत्पाद को एक जगह से दूसरी जगह जल्द से जल्द पहुंचाने की भी व्यवस्था कर रही है। झारखंड में नक्सलियों की अब खैर नहीं, डीजीपी नीरज सिन्हा। पुलिस मुख्यालय में बुधवार को डीजीपी नीरज सिन्हा ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी, रेंज डीआईजी के साथ अपराध व नक्सल को नियंत्रण करने तथा पुलिस की समस्याओं पर बैठक की। बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई, जिसमें यह निर्णय हुआ कि नक्सलियों के खिलाफ जोरदार अभियान चलाया जाएगा। विशेष शाखा व अभियान शाखा के बनाए हुए रोड मैप के आधार पर ही अभियान चलाया जाएगा ताकि अपराध व नक्सल को नियंत्रित करने में पुलिस को सफलता मिल सके। नक्सल क्षेत्र में नए कैंप बनेंगे, जिसका प्रस्ताव तैयार करने के लिए संबंधित एसपी को जिम्मेदारी दी गई है। जंगलों के पुलिस पिकेट पर एसपी, डीएसपी भी निरीक्षण करने जाएंगे। झारखंड सरकार पहुंचेगी आपके द्वार, लंबित मामलों का होगा त्वरित निष्पादन। राज्य में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत होगी। बुधवार को प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में राज्य स्थापना दिवस समारोह की तैयारियों की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने ग्रामीण क्षेत्रों में आधारभूत संरचना के निर्माण पर बल दिया। उन्होंने कहा कि स्थापना दिवस समारोह अपने आप में महत्वपूर्ण स्थान रखता है, उससे भी महत्वपूर्ण है राज्यवासियों को विभिन्न योजनाओं से लाभान्वित करना। बता दें, 16 नवंबर से ग्राम पंचायत स्तर पर शिविर का आयोजन सभी विभाग करेंगे। शिविर के माध्यम से लोगों के लंबित मामलों का निष्पादन करेंगे, साथ ही नई योजनाओं से ग्रामीणों को जोड़ेंगे। श्रमिकों को जॉब कार्ड, असंगठित श्रमिकों को ई श्रम पोर्टल में निबंधन, रोजगार सृजन योजना, पेंशन योजना, आय व जाति प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, वन पट्टा से लोगों को आच्छादित करने की प्रक्रिया को प्राथमिकता देंगे। रांची में 30 को मनरेगा नियुक्ति परीक्षा स्थगित, 17 नवंबर को होगी। रांची जिला में संविदा पर मनरेगा के विभिन्न पदों पर नियुक्ति को लेकर 30 अक्टूबर 2021 को होने वाली परीक्षा अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दी गई है, जबकि ग्राम रोजगार सेवक के चयन से संबंधित कार्यक्रम पूर्व की तरह ही निर्धारित है।
इसमें किसी तरह का संशोधन नहीं किया गया। बता दें, संविदा पर मनरेगा अंतर्गत प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी, तकनीकी सहायक, तकनीकी सहायक, लेखा सहायक एवं कंप्यूटर सहायक के पद पर नियुक्ति को लेकर परीक्षा 30 अक्टूबर 2021 को होनी थी, जो अब संशोधित तिथि को होगी, जिसमें परीक्षा तिथि 17 नवंबर निर्धारित है। पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि से गांवों को करे विकसित, राजेश्वरी बी। मनरेगा आयुक्त सह पंचायती राज निदेशक राजेश्वरी बी ने बुधवार को सभी उप विकास आयुक्त के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर पंचायत शाखा के कामों की समीक्षा की। उन्होंने गांव के विकास को लेकर सभी उप विकास आयुक्त को निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि से गांवों में मूलभूत सुविधाओं को विकसित करे, साथ ही लंबित योजनाओं को ससमय पूरा करे और चयनित योजनाओं को गति देने को लेकर निर्देश दिया। कोरोना का बूस्टर डोज और चाइल्ड वैक्सीनेशन जल्द शुरू करे केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के साथ सभी राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों की दिल्ली में आयोजित बैठक में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कोरोना का बूस्टर डोज और चाइल्ड वैक्सीनेशन जल्द शुरू करने की मांग की है। उन्होंने प्रधानमंत्री health infrastructure gap fillment programme एवं बेहतर कोविड मैनेजमेंट की आवश्यकता पर विस्तृत चर्चा की। साथ ही ईसीआरपी फंड को ज़रूरत के अनुसार इस्तेमाल करने की भी अनुमति मांगी है। उन्होंने झारखंड में संचालित टीकाकरण अभियान और कोरोना की तीसरी लहर से बचाव के लिए किए जाने वाले कार्यों की जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री को दी है। झारखंड सरकार भ्रष्टाचार का जननी, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के नेता बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा। बुधवार को पलामू जिले के डाल्टनगंज में उन्होंने प्रबुद्ध और कारोबारी लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि हेमंत सोरेन की सरकार वो सरकार है जो बालू, शराब और भूमि के जरिए सामाजिक, आर्थिक और प्रशासनिक माहौल को बिगाड़ने का काम करती है, ताकि राजनीतिक तिकड़म के जरिए सत्ता बरकरार रखी जा सके। झारखंड पंचायत चुनाव। झारखंड में होने वाला पंचायत चुनाव दलीय आधार पर होने की संभावना नहीं है। राज्य सरकार पंचायत चुनाव अधिनियम में कोई संशोधन नहीं कर रही है। सरकार के एक वरीय अधिकारी के मुताबिक पंचायत चुनाव के लिए अधिनियम में किसी भी संशोधन का प्रस्ताव नहीं है। वर्तमान अधिनियम में गैर दलीय आधार पर पंचायत चुनाव कराने का प्रावधान है। चुनाव की तिथि का निर्धारण राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति पर निर्भर करेगा। पिछले कुछ दिनों से संक्रमण की संख्या में हुई वृद्धि की समीक्षा के बाद ही चुनाव का समय तय किया जाएगा।
झारखंड हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति गड़बड़ी मामले में होगी कार्रवाई। राज्य के हाई स्कूलों में मुख्य विषय के बदले सब्सिडरी विषय पर शिक्षकों की नियुक्ति कर दी गई है। अब ऐसे शिक्षकों पर कार्रवाई की जाएगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने इस संबंध में सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि विभाग को ऐसी जानकारी मिली है कि कई जिलों में सब्सिडरी विषय के आधार पर स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति की गई है। नियमावली में स्पष्ट है कि जिस विषय में अभ्यर्थी की नियुक्ति होनी है वह विषय अभ्यर्थी का मुख्य विषय होना चाहिए, न कि सब्सिडरी। खूंटी जिलों की कई सड़कों का होगा चौड़ीकरण। यातायात व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए खूंटी जिले की कई सड़कों का चौड़ीकरण व मजबूतीकरण का काम होगा। इसकी जानकारी देते हुए खूंटी के उपायुक्त शशि रंजन ने बताया कि सड़क चौड़ीकरण के लिए अधिग्रहित किए जाने वाले जमीन का मुआवजा जमीन मालिक को दिया जाएगा। इसके लिए अलग अलग स्थानों में शिविर लगाए जाएंगे। शिविर में जमीन का रैयतदार मुआवजा भुगतान से संबंधित सभी दस्तावेज के साथ उपस्थित होंगे। झारखंड के सारे आदिवासी गांव बनेंगे आदर्श ग्राम। जनजातीय समुदाय के सर्वांगीण विकास की दिशा में तेजी से काम कर रही राज्य सरकार ने झारखंड के सभी आदिवासी बहुल गांवों को आदर्श ग्राम बनाने की ठानी है। इसके तहत जिस गांव में 50 प्रतिशत आबादी या 500 से अधिक आदिवासी निवास करते हैं वे आदर्श ग्राम के दायरे में आएंगे। ऐसे गांवों के विकास के लिए विशेष योजना तैयार की जाएगी। धन्यवाद।